Hello friends. इस वीडियो में हम एट्मोस्फेरिक प्रेशर के बारे में बात करेंगे atmosphary pressure क्या होता है The matter of atmospheric pressure exalted by the envelope of earth which is known as atmospheric pressure Earth surface के चारों त्रफ air the air से ठके हुए iarth pularuję पूरे तो जो एर का मिक्सिर है अर्थ के उपर जो चारो तरफ से अर्थ को डक डखा है उसके वज़ास से जो प्रेशर क्रियेट हो रहे हैं अर्थ के अपर हम उसे बोलते हैं एक्स्मोस्फिरिक प्रेशर अगर यह हमने इसे मालने अर्थ है अर्थ के सरांडिंग एर्थ होते हैं और इस एर्थ के कारण जो प्रेसर लग रहा होगा अर्थ पे इसे हम बोलते हैं एटमस्फेरिक प्रेसर तो इसे एटमस्फेरिक प्रेसर बोलते हैं इसे मेजर कर से करते हैं तो एटमस्फेरिक प्रेसर को मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं बैरोमेटर एटमस्फेरिक प्रेसर को हम बैरोमेटर से मेजर कर सकते हैं बैरोमेटर होता कर आया है कैसे काम करता भी देखते हैं हमारे पास एक नेरो ग्लास ट्यूब है नेरो ग्लास ट्यूब में हमने मर्करी फिल कर दिया सपुझ हमने एक नेरो ग्लास ट्यूब लिया और नेरो ग्लास ट्यूब के अंदर हमने मर्करी फिल कर दिया अब वो जो मर्करी है वो पूरा फिल करके हमने एक ऐसा बकेट लिया ह इस वकेट में भी हमने मरकरी फिल कर दिया यहां तक तो हमारे पास ट्यूब में भी हमने हमने का क्या कि ट्यूब में भी मरकरी हमने फिल कर दिया और इसमें भी मरकरी है अब हमने क्या क्या तो जैसा कि यहां पर देख सकते हैं हमने नेरो ग्लास ट्यूब लिया है इस नेरो से एक सिर्च का ताई लेग है अ सब्सक्ताने इस आंदर इंदर ओल्टा करें रख दिया जार में से इसके इंदर डालेंगे भांगे से डालने पर यहां तो अल्लेडी मर्कडी फिल है उल्टाकरी मर्कडी डालने पर क्या होगा कि जो मर्कडी है गलास्टीब के अंदर वो हमने उल्टाकर के डाल दिया इसको इस बकेट के अंदर जहां पर अल्लेडी मर्कडी फिल है अब जब हम यहां से अंगली अटाएंगे करने के बाद क्या होगा कि इसके अंदर जो मरकड़ी फिल्ड है थे वो मरकड़ी धीरे-धीरे नीचे आना स्टार्ट हो जाएंगे और वो मरकड़ी इसके अंदर से इस तरफ बाहर आ जाएंगे बाहर आएंगे लेकिन यह बाहर कब तक आएगा जब तक एटमосफेरिक प्रेसर के एकवल ना होजा है बाहर जो प्रेसर लग रहा है अब जब हमने ऑपर से लगएगा और यहां से यह लेकविड मरकरी के अंदर से तब तक बाहर आता रहेगा जब तक उर तक बीडेएवा इसके करें इंकल अब ना चाह्या और यह जो है नीचे आना बंद हो जाएगा और एक सर्टें टाइंड पर जाकर यह रुख जाय गा और यह एक हाइट सो करेगा और वह हाइट जो होती है वो पॉरिण 0.76 meter पर यह डुक जाती है जिसे हम 760 mm भी बोलते है तो यह मरकडी इसके अंदर मरकडी फिल हैं और क्योंगी यहाँ पर एर नहीं है तो यहाँ पर होता है। यहां पर टोटली क्या है है क्योंकि liquid सारका सारा मर्कडी नीची आ तो अंदर कुछ नहीं था तो यह वैक्यूम है और यह वापर से गलास से हां प्रीक्ष डॉश्य प्रेश को प्रेसर नहीं है तो अब क्या होगा की यह 0.7 तो यह सिंपल मर्कडी का यूज चे हम एटमस्फ़री प्रेशर को मेजर कर सकते हैं इस ट्यूब की लेंद्ध है और यहां पर पॉइंट्स होते हैं जहां पर हमें 0.76 मीटर दिख जाएगा तो प्रेशर ऑफ अटमस्फ़री कॉल्टी प्रेशर ऑफ एच जी कॉल्म तो इससे हम पता कर सकते हैं एटमस्फ़री प्रेशर जो की प्रेक्टिकली क्या होता है प्र है एक जी कॉल्म पर लेवर लेवर 767 60 mm है तो यहां पर हम देख सकते हैं एटमस्फ़रीक प्रेशर वन एटियम वन एटियम एकुल टू हमने क्या किया वेट अपॉन एरिया लिया है एटमस्फ़रीक प्रेशर एकुल टू वेट अपॉन एरिया या फोर्स एकुल टू एम एम और एक कनवर्ट कर दिया हमने जी में तो हम सिंपली वेट अपॉन एरिया देख रहे हैं यहां तो mg upon a, अब यह जो मास है, मास को हम क्या लिख सकते हैं, वॉल्यूम इंटु डेंसटी, क्योंकि density का फर्मुला होता है, क्या, density equal to mass per unit, वॉल्यूम होता है density equal to mass per unit volume तो mass को लिख सकते है density into volume तो हमने density into volume mass को लिख लिया into G upon A इस volume को में लिख सकते है area into height height of column so area into height rho G A से A cancel हो गया माने पस 180 equal to rho GH तो rho GH pressure 1 atmospheric pressure the pressure is equal to rho GH तो practically pressure is height of HG column at C level pressure atmospheric pressure is equal to 760 mm of HG column or 0.76 meter of HG column so we have two equations pressure equal to rho GH or we can say that pressure equal to w into H a small w is specific weight of fluid a specific weight क्या होता है specific weight equal to होता है rho G rho into G तो हमने निकाल ले थे हैं तो हम इसको यह लिख सकते हैं इन SI और प्रेशर कीजहुनिट होती है वह होती है पास्कल या नूटन परिमिटर स्कुरार तो में SI में हम इसको पास्कल लेखते हैं यह नूटन परिमिटर स्कुरार यह यूट होगा स्कियू हिए सौ हिने साइए यूनिट है वहाँ प्रेसर एटमस्फिर्क प्रेसर में निकालना है कि कितना आता है थो हमारे पास फार्ब्ला क्या है रो घ्डि projected देंसेटी आफ़ लीकृट तो लिकृट जो मैंने लिया है समरिक मरकडी के density ही होती है 13600 kg पर मीटर क्यों हो तो हमने ले लिया 13600 density ले लिया जी हमने ले लिया 9.8 and H जो है वो हाइट है मरकडी कॉलम के 0.76 तो यह हमारे पास आ गया है हमने इसे कल्कुलेट किया हमारे पास है 1.013 x 10 to power 5 न्यूटन पर मीटर स्कूर यह तब होता है जब हम मरकडी कॉलम लेंगे मरकडी लेंगे अगर हमारे पास मरकडी की specific weight या specific gravity होता है मरकडी का 13.6 अगर हम specific gravity को water की density से multiply करें जो की water की density होती है 1000 kg पर मीटर की तो और water की density से हम specific gravity को multiply करें तो हमारे पास आ जाएगा material की density तो किसी भी material की density हम पता करने के लिए क्या करते हैं कि उसकी specific gravity को हम multiply करते है water की density के साथ मतलब 1000 के साथ तो mercury की density mercury के specific weight होती है 13.6 इसको हम 1000 से multiply करते हैं हमारे पास आजाता है 13.6 00 यह density है mercury के kg पर मिटर की है यहाँ पर हम देख सकते हैं हमारे पास है specific density equal to density of material density of material upon density of water तो specific density density of material upon density of water होता है तो density of material find करने के लिए हमारे पास formula क्या जाते हैं तो मैं आज से cross multiply कर लेंगे specific density और specific gravity into density of water वहीं अगर हम बात करें कि क्या होगा अगर हम mercury column ना ले mercury column के जगर पे हम mercury column के जगर पे हम उस glass tube के अंदर हमने water फिल कर लिया कहने का मतलब कि अगर हम इसके अंदर mercury ना लेके mercury का जो होता है density वो दी है 136 00 kg पर मीटर क्यों तो क्या होगा अगर हम mercury ना लेके हम इसके अंदर water लेते हैं तो water लेते हैं तो क्या होगा तो मैं पास formula in case of water तो हमाने पास हमने देखा कि atmospheric pressure equal to आया 1.013 into 10 की पावर 5 newton पर मीटर स्कार यह आया हमाने पास atmospheric pressure तो in case of water हमने pressure लेली atmospheric pressure तो हमने पेसर जो हमने निकाला है तो हमाने पास newton permit required इतना यह equal to हम करेंगे रो जी इच रो जी इच मिंस अब water के हम बात कर रहें तो water की बात कर रहें into hw height of water column की कितना water column की height होगी अगर हम mercury के बादले water column लेते हैं तो कितने height range करेगी उसकी क्योंकि mercury column में हमने देखा था कि 0.6 meter age किया अगर हम mercury ना fill करके water fill करते हैं तो हमने क्या-क्या pressure equal to rho g h किया और rho हमने water density लेलिया g 9.8 and hw है हमारे पास height of water column जो में निकालना है तो अब हम जब इस से calculate करेंगे तो हमारे पास क्या है 1.013 into 10 g power 5 newton parameter square upon यह divide हो जाएगा 1000 into 9.8 hw तो इसकी value जो आएगी calculate करने पर हुगाएगी approximately 10 meter calculate आ सकते हो तो approximately 10 meter आ जाएगा 10 meter तो हम देख सकते हैं कि यह जो है वो 0.6 meter है इसकी height अगर हम mercury column लेते हैं इसकी density water से ज्यादा होती है तो 0.76 meter आता है लेकिन यह आता है वह आता है approximately 10 meter जो काफी लंबी column हो जाएगी तो इसलिए हम water यूज ने करके हम mercury यूज करते हैं क्योंकि mercury का density ज्यादा होता है water से तो हम इस तरह के से बाकी के लिए हम liquid के साथ भी हम कर सकते हैं